हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे श्रीलंका और साउथ अफ्रीका के बीच में खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के बारे में। तो क्या है प्लेयर्स के स्टैट, क्या है Pitch Report, हर चीज़ वीडियो में हम कंप्लीटली देखेंगे और आपके लिए Dream11 की एक बेहतरीन टीम बनाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सब कुछ डिपेंड करता है पिच पे। अगर पिच बॉलर्स के फेवर में है तो आपको पता है कि ज़्यादा बॉलर्स को इंपॉर्टेंस देनी है, अगर Spinners को हेल्प मिल रही है तो Spinners आपकी टीम में ज़्यादा होने चाहिए। तो Pitch Report को बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, प्लेयर्स के स्टैट्स कंपेयर करेंगे, रिसेंट फॉर्म क्या है, अपोजिशन टीम के खिलाफ फॉर्म क्या है, और फिर आपको Dream11 और Fan2Play की टीम प्रोवाइड करेंगे। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है, अगर आपने छोटी सी भी गलती कर दी तो आप इजीली इस मैच को हार जाएंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। मुझे वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, बट आपको देखने में दस पंद्रह मिनट ही लगेंगे। सो गाइस जल्दी से हम ओपन करते हैं Fantasy Xpress डॉट कॉम, जो कि हमारी वेबसाइट है, और यहाँ पे आपके लिए स्टैट्स वगैरह अवेलेबल हो जाते हैं। तो श्रीलंका साउथ अफ्रीका का पहला मुकाबला है टी ट्वेंटी का, जो कि आज दस सितंबर को खेला जाएगा eight P M Indian time के हिसाब से, R Premadasa Stadium Colombo. ज़्यादातर मैचेस आपको पता है R Premadasa में ही खेले जा रहे हैं, चाहे इनके डोमेस्टिक मैचेस हों चाहे इंटरनेशनल लेवल के मैचेस हों। और प्रेमदासा का मैं आपको बता दूं Pitch Report जो है वो यही है कि फिर से आपको एक टर्निंग विकेट देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए बॉल बहुत ज़्यादा टर्न होती है और Spinners के लिए ये वेन्यू जो है वो बहुत कमाल कर रहा है। आपने देखा है जितने भी मैचेस हुए, चाहे आप डोमेस्टिक देख लीजिए, चाहे आप बिग फॉर्मेट के मैचेस देख लीजिए, चाहे शॉर्ट फॉर्मेट के मैचेस देख लीजिए, Spinners को यहाँ पे खासी मदद मिलती है। तो Spinners आपकी टीम में जितने हो सकें क्वालिटी Spinners उनको पिक कर लीजिए। साथ ही साथ बैट्समैन को यहाँ पे काफ़ी डिफिकल्टी होगी, क्योंकि देखिए Passing Showers भी आने वाले हैं, यानी कि रेन वगैरह भी थोड़ा सा इंटरप्शन करेगी, तो कंडीशंस थोड़ी सी वेट रहने वाली हैं। तो बैट्समैन को देखिए ऐसी कंडीशन ज़्यादा सूट नहीं करती हैं, बॉलर्स के फेवर में ये चीज़ जाती है। और जब जब मौसम बिगड़ता है, नमी आती है और वेट कंडीशंस होती हैं, वेट आउटफील्ड होती है, तो बैट्समैन को काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है। तो बैट्समैन के हिसाब से ये वेन्यू नहीं है, रन्स थोड़े से कम एक्सपेक्टेड रहेंगे। मेरे हिसाब से एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास एक अच्छा स्कोर यहाँ पे रहेगा और साथ ही साथ Spinners के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प है। श्रीलंका की टीम की बात कर लेते हैं। श्रीलंका की टीम में देखिए अभी अविष्का फर्नांडो ओपन करेंगे कुशाल परेरा के साथ। कुशाल परेरा फुली फिट है और इस मैच में खेलेंगे। विकेट कीपर बैट्समैन है कुशाल परेरा। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखें तो अविष्का का छब्बीस का बैटिंग एवरेज चल रहा है। टी ट्वेंटी में फॉर्म अविष्का का थोड़ा सा खराब चल रहा है। पिछले छह सात मैच उठा के देखेंगे तो मात्र एक दो मैचेस इनके अच्छे हैं, बाकी सारे मैचेस फ्लॉप चल रहे हैं। अपोजिशन टीम साउथ अफ्रीका के खिलाफ पिछले तीन मैच में तीनों बार फ्लॉप है अविष्का फर्नांडो, तो इनका फॉर्म थोड़ा सा मैटर है और सब अपोजिशन टीम के खिलाफ भी रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। कुशाल परेरा की हम बात करते हैं। अब देखिए ये आपको विकेट कीपिंग के काफ़ी पॉइंट देंगे। जब भी टर्निंग विकेट होता है तो Spinners को मदद मिलती है, स्पिनर को मदद मिलेगी तो मैं आपको बता दूं विकेट कीपर को काफ़ी हेल्प रहती है, क्योंकि वही है जो Spinners को हेल्प करता है स्टंपिंग और कैचेस से। क्योंकि आपने देखा होगा मोस्टली Spinners जो है बॉल को काफ़ी टर्न कर देते हैं, बैट्समैन आगे निकल जाता है, स्टंपिंग होती है, कैचेस होते हैं, तो कहीं ना कहीं विकेट कीपर का भी बेनिफिट होता है। तो अगर ये आपको एक आध स्टंपिंग कैचेस के पॉइंट दे देंगे तो आपके लिए पंद्रह बीस एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे। साथ ही साथ बैटिंग एवरेज भी अच्छा है। रिसेंट फॉर्म देखें तो अविष्का से थोड़ा सा बेटर चल रहा है और सामने वाली टीम के खिलाफ देखें तो पिछले पांच मैचेस में हालांकि दो ही बार चले, इकसठ और इक्कीस रन की पारी जो उन्होंने खेली है। बकाया विकेट कीपर बहुत अच्छे हैं, आपको इनको लेना चाहिए।
फिर आते हैं कमिंडू मेंडिस, जो थोड़ी बहुत पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं, 24 का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं, बट इनके रिकॉर्ड अगर आप देखें तो वो भी एवरेज ही है, कोई बहुत अच्छे स्टैट्स नहीं है। आप देखेंगे लगभग 40% मैचेस में स्कोरिंग 25 या उससे ज़्यादा की है और अपोजिशन टीम के खिलाफ हालांकि इनका एक रिकॉर्ड अच्छा है कि तीन मैच जो खेले उसमें एक बार फोर्टी प्लस लगाया था, तो इनको ग्रैंड लीग में एक आध टीम में ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं Dhananjaya de Silva, right handed batsman, right arm off break bowler. अब जब जब प्रेमदासा में मैचेस खेले जाएंगे धनंजय की इंपॉर्टेंस हमेशा रहेगी, क्योंकि स्पिन बॉलर है, स्पिन को काफ़ी हेल्प मिल रही है, तो बजाय दासुन शनाका के ज़्यादा ओवर्स एक्सपेक्टेड रहेंगे सिल्वा से, क्योंकि सिल्वा स्पिनर है और ये पेसर है, पेसर को उतनी मदद नहीं है, इनके पास पेसर काफ़ी पड़े हुए हैं, तो शनाका से काफ़ी कम ओवर्स की एक्सपेक्टेशन रहती है। हो सकता है इस मैच में एक आध ओवर डालें और सिल्वा जो है वो दो से तीन ओवर या चार ओवर भी डाल सकते हैं, ठीक है। रिसेंट फॉर्म बैटिंग में अगर आप देखें सिल्वा का ऊपर भी बैटिंग करने आ रहे हैं, फॉर्म भी ठीक ठाक है, पचास परसेंट मैचेस में स्कोरिंग बीस प्लस रही है इनकी। साथ ही साथ अपोजिशन टीम के खिलाफ अगर आप रिकॉर्ड उठा के देखेंगे तो वो थोड़ा सा एवरेज है, बीस के आसपास की स्कोरिंग मान लीजिए, और ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। रिसेंटली देखें तो बैटिंग में थोड़ा सा डिप है धनंजय का। और वहीं बात करें इनकी बॉलिंग की तो आखिरी छः मैचेस जो खेले उसमें तीन बार बॉलिंग करी, तीन बार नहीं करी, बट प्रेमदासा में ज़रूर ये बॉलिंग करेंगे। अपोजिशन टीम के खिलाफ आप रिकॉर्ड देखें तो जब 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 इन्होंने बॉलिंग करी है पिचहत्तर परसेंट टाइम विकटें मिली हैं, कह सकते हैं चार मैच जो आखिरी बॉलिंग करी है साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीन बार विकटें मिली है, तो ये आपके लिए एक अच्छे पिक होंगे टीम में लेने के लिए। फिर आते हैं चरित असलांका, इन्हें इन्होंने अपनी बैटिंग से काफ़ी इंप्रेस किया। देखिए बहुत ज़्यादा क्रिकेट तो नहीं खेली, बट अभी आपने ओडीआईज वगैरह में भी देखा होगा, डोमेस्टिक्स में भी देखा होगा, इंडिया के खिलाफ भी उनको उतारा गया था टी ट्वेंटीज़ में। तो भैया ये बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, पच्चीस का बैटिंग एवरेज है, जीएल के लिए बहुत अच्छे पिक होंगे। रिसेंट फॉर्म अगर आप टी ट्वेंटीज़ में देखें तो मिला जुला फॉर्म है, पंद्रह बीस के आसपास की स्कोरिंग मान लीजिए मैक्सिमम, बट आखिरी मैच जो है वो चवालीस का खेल के आए, इंडिया के सामने खेला था। बॉलिंग में देखें सत्ताईस मैच में चौदह बार बॉलिंग करी है, पंद्रह विकेटें हैं, right arm off break bowler है तो इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा रहेगी। रिसेंट फॉर्म आप देखें तो बॉलिंग में फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्म मान लीजिए, और अपोजिशन टीम को कभी इन्होंने फेस नहीं करा, ये आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड का काम करेंगे, ठीक है। इसके बाद आते हैं दासुन शनाका, टीम के कप्तान, right handed batsman, right arm medium pacer, सत्ताईस का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। मोस्ट ऑफ द मैचेस में देखिए बैटिंग या तो लेट आती है या नहीं आ पाती है, या आप ये चीज़ को नोटिस यहाँ से कर सकते हैं, ज़्यादा रन नहीं बना रखे। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी दो स्कोरिंग है, सोलह और बीस की नॉर्मल स्कोरिंग है। एक सौ सात मैच में तिरपन बार बॉलिंग करी है, तीस विकेटें निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप बॉलिंग में देखेंगे तो आखिरी चार मैचेस से बॉलिंग थोड़ी बहुत कर रहे हैं, विकेटें भी ले रहे हैं, फिफ्टी परसेंट मैचेस में विकेटें मिली हुई इनको। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देखेंगे तो आखिरी दो मैचेस में एक बार विकेट नहीं मिली और एक बार बॉलिंग नहीं करी। वनिंदु हसरंगा इस मैच में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के लिहाज से, क्योंकि right arm leg spin bowler हैं, जब टर्न मिलता है तो लेग स्पिन बॉलर जो है वो काफ़ी अच्छा करता है। वनिंदु का रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है बॉलिंग में, साथ ही साथ टाइम आने पर अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं शॉर्टर फॉर्मेट में। एक सौ तैंतीस का स्ट्राइक रेट से खेलते हैं, उन्नीस का बैटिंग एवरेज है। मोस्ट ऑफ द मैच अगर आप देखें तो दस पंद्रह रन के आसपास की स्कोरिंग करते हैं, बट इनका मेन एरिया बॉलिंग है। साउथ अफ्रीका को इस फॉर्मेट को कभी फेस नहीं करा इन्होंने। देखिए इकसठ मैच खेले, पचपन बार बॉलिंग करी, अस्सी विकेटें निकाली हैं, बहुत ज़्यादा विकेटें होती हैं।
यानी अगर आप इनका विकेट्स पर इनिंग निकालेंगे तो वो 1.5 के आसपास का निकल के आएगा, यानी पर इनिंग डेढ़ विकेट के आसपास। तो दो मैचेस में तीन विकेट के आसपास ही निकाल लेते हैं। रिसेंट फॉर्म इनका बहुत ही अच्छा चल रहा है। पिछले अगर आप छः सात मैच उठा के देखें तो दो बार विकेटलेस गए, बकाया हर बार उन्होंने दो या दो से ज़्यादा विकेट निकाली मैक्सिमम टाइम। सामने वाली टीम को कभी फेस नहीं करा, बट ये आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के सबसे उम्दा पिक हैं। फिर आते हैं रमेश मेंडिस। खेलने के चांसेस इसलिए ज़्यादा हैं क्योंकि टर्निंग विकेट है तो स्पिनर ज़्यादा खिलाएगी team. Ramesh Mendis right handed batsman है और right arm off break bowler है। थर्टी नाइन मैचेस में सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखें तो पिछले पाँच मैचेस में आप देख सकते हैं दो बार परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है, बाकी तीन बार परफॉर्मेंस या तो बैटिंग नहीं आ पाई या अच्छी नहीं रही। इन्होंने कभी साउथ अफ्रीका को फेस नहीं करा है। तैंतीस इनिंग में इकतीस विकेट इनके नाम पे है। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें तो आखिरी पाँच मैचेस में चार बार बॉलिंग करी है और तीन बार विकेटें निकाली हैं, यानी कि सक्सेस रेट लगभग लगभग पचहत्तर परसेंट का है रिसेंटली जो फॉर्म इनका चल रहा है। और ये विकेट इनको सूट करेगा तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है रमेश मेंडिस को कोई स्मॉल लीग में तो नहीं लेगा, बट फिर भी ग्रैंड लीग में ट्राई करने के लिए अच्छे पिक होंगे इस वेन्यू पे, टर्निंग विकेट पे। फिर आते हैं चमिका करुणारत्ने, जो कि right handed batsman, right arm medium fast bowler है। बॉलिंग इनसे कम एक्सपेक्टेड रहेगी, थोड़ी कम बॉलिंग शायद करें। राइट हैंडेड बैट्समैन है और इसके अलावा अगर हम बात करें 26 मैच में 15 का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। बैटिंग में स्कोर्स थोड़े से कम है क्योंकि काफ़ी नीचे बैट करने आते हैं। हालांकि 26 मैच में इक्कीस बार बॉलिंग करके 16 विकेटें निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म बॉलिंग में हालांकि कुछ खास चल नहीं रहा है, बट इस मैच में इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि ज़्यादा पेसर्स नहीं है श्रीलंका के पास, तो चमीका हो सकता है कि आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख जाए दुष्मंता चमीरा के साथ। और दासुन शनाका भी थोड़ी पेस बॉलिंग कर लेते हैं तो वो भी बॉलिंग करेंगे थोड़ी बहुत, ठीक है। दुष्मंता चमीरा की बात करते हैं, 59 इनिंग्स 59 विकेटें, रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया चल रहा है। पिछले आठ मैच में विकेटलेस नहीं गए। साउथ अफ्रीका को कभी इन्होंने फेस नहीं करा इस फॉर्मेट में, बट बहुत अच्छे डेथ बॉलर हैं, ये एक दो विकेटें आपको ईजिली निकाल के दे सकते हैं। इनको आप टीम में पिक कीजिएगा। साउथ अफ्रीका की फर्स्ट बॉलिंग होती है तो आपकी टीम में मैंडेटरी होंगे, आपको कंफर्म लेना ही चाहिए। फिर आते हैं महेश तीक्षाना, जिन्होंने अभी ओडीआई में काफ़ी इंप्रेस किया, चार विकेटें निकाली थी पहली मैच में, ओडीआई मैच डेब्यू मैच में अपने। Right arm off break bowler है, इनको भी ये वेन्यू काफ़ी सूट करने वाला है। अठारह इनिंग में सत्रह विकेट के नाम पे रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो पाएंगे लगभग साठ पैंसठ परसेंट मैचेस में इनको विकेटें मिली हुई हैं। साउथ अफ्रीका को कभी फेस नहीं करा, बट इनसे काफ़ी एक्सपेक्टेशन रहेगी R Premadasa में, सो इनको आप ट्राई कर सकते हैं जीएल वगैरह में या फिर स्मॉल लीग में रिस्क ले सकते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब आती है साउथ अफ्रीकन टीम की बारी, जिसमें जानमन मलान ओपन करेंगे रीजा हेंड्रिक्स के साथ। Janneman Malan right handed batsman है, तेईस का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। रिसेंट परफॉर्मेंसेज देखेंगे तो लगभग फिफ्टी परसेंट मैचेस में स्कोरिंग पच्चीस से अबव आपको देखने को मिलेगी। इन्होंने कभी श्रीलंका को फेस नहीं करा इस फॉर्मेट में, और मैं आपको बता दूं ये वेन्यू जो है वो बैट्समैन को उतना हेल्प करता नहीं है। हालांकि मैं Pitch Report में आपको बता दूंगा कितना क्या हेल्प मिल सकती है, तो उस हिसाब से आप इंपॉर्टेंट समझ लीजिएगा। अभी फिलहाल के लिए जानमन मलान जो है वो एक मेरे हिसाब से एवरेज पिक रहेंगे इस मैच में। रीजा हेंड्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, पैंतीस का बैटिंग एवरेज इनका है। ओडीआईज को कंपेयर मत कीजिए, ओडीआईज में जानमन मलान ज़्यादा बेटर करते हैं, बट टी ट्वेंटीज़ में रीजा के रिकॉर्ड ज़्यादा बेटर है। देखिए एक्सपीरियंस देखेंगे तो लगभग डबल से भी ज़्यादा है और एवरेज जो है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो स्कोरिंग भी अगर आप देखें तो ज़्यादा बेटर रीजा की है खास करके अपोजिशन टीम के खिलाफ तो एक्सपीरियंस और परफॉर्मेंस दोनों इनके पास है। तो रीज़ा आपके लिए बहुत वैल्यूबल रहेंगे मलान से भी ज़्यादा, क्योंकि एक्सपीरियंस के मामले में रीज़ा बहुत आगे हैं और श्रीलंका को पहले खेला भी हुआ है इन्होंने। और देखिए ऐसा वैसा नहीं, आखिरी दो मैचेस से 50-50 प्लस स्कोरिंग कर रहे हैं, तो रीज़ा को ले सकते हैं। हालांकि बैटिंग वेन्यू नहीं है, इतना तो रन नहीं बनेंगे, बट फिर भी आप इनसे 25-30 की एक्सपेक्टेशन तो कर ही सकते हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर। इसके बाद एडन मरकम की बारी आती है, नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए आपको देख सकते हैं। राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm off break bowler है, बॉलिंग थोड़ी सी कम करते हैं, बट एक पार्ट टाइम ऑप्शन होता है हमेशा साउथ अफ्रीका के पास, क्योंकि अब साउथ अफ्रीका को भी पता है कि स्पिन फ्रेंडली वेन्यू है, तो एडम मरकम भी अच्छे खासे ओवर कर देते हैं। तीस का इनका बैटिंग एवरेज चलता है, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो वो भी काफ़ी सही है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड इनका बस अच्छा नहीं है, 21 बार बॉलिंग करी है 57 मैचेस में और 8 विकेट टोटल निकाली है। रिसेंट फॉर्म बॉलिंग में भी उतना अच्छा नहीं है, बट देखिए पार्ट टाइम बॉलिंग है, कभी भी एक आध विकेट भी मिल गया तो बहुत एडवांटेज आपको हो जाता है। टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है साउथ अफ्रीका के, तो आपको यहाँ से इनको पिक करना चाहिए। मैं देखिए सबसे पहले प्रेफर करूँगा रीजा हेंड्रिक्स को लेने के लिए, फिर मरकम को लेने के लिए प्रेफर करूँगा और फिर मलान की बारी आएगी। ठीक है, बैटिंग वेन्यू नहीं है तो उतना तो एक्सपेक्टेशन मत करिएगा कि आप साठ पैंसठ की इनिंग की आ, आ, एक्सपेक्टेशन रखें, 20 25 25 30 इतना ही आप इनसे एक्सपेक्टेशन करिएगा, तो आपको बैट्समैन भी वैसे भी ज़्यादा नहीं लेने हैं। नंबर चार पे देखिए, नंबर चार और पाँच पे बैटिंग पोजीशन कोई फिक्स नहीं है, डेविड मिलर और रसी वंदर दसेन है। हो सकता है चार पे आपको रसी वंदर दसेन दिख जाए, पाँच पे मिलर दिख जाए, या फिर हिटिंग की जरूरत हो तो मिलर को प्रमोशन मिल जाए। देखिए मिलर ने रिसेंटली आयरलैंड के खिलाफ काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था टी ट्वेंटीज़ में, आप देख सकते हैं आखिरी दो तीन मैचेस जो इनके रहे छत्तीस पचहत्तर अट्ठाईस, तो बहुत ही बढ़िया फॉर्म में आ चुके हैं डेविड मिलर। इस मैच में अच्छा कर सकते हैं, पैंतीस का बैटिंग एवरेज है और इस टीम में लगभग अगर आप देखें तो बैटिंग में सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस इनके पास है। 343 मैचेस खेले हैं, साढ़े सात हज़ार से ऊपर रन है, एवरेज भी पैंतीस का बनाया हुआ है। रिसेंट फॉर्म भी इनका साथ में है। अपोजिशन टीम के खिलाफ देखेंगे तो लगभग 25% मैचेस में स्कोरिंग 40 या उससे ज़्यादा की रही है। बाकाया जो पिचहत्तर परसेंट मैचेस में या तो उसमें बैटिंग नहीं आई या फिर रन्स कम रहे हैं, बट फिर भी एक इंपैक्ट प्लेयर है, ट्राई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है ये परफॉर्म नहीं कर सकते। रिसेंटली पिछले तीन मैचेस में आपने देख ही लिया कितना बढ़िया खेल के आए हैं। अब आते हैं रासे वंदर दसेन, जिनका बैटिंग एवरेज सैंतीस का है, कैरियर उतना बड़ा नहीं है जितना डेविड मिलर का है, एक सौ तैंतीस मैचेस खेले हैं, बट रन्स देखिए कितने बनाए, थ्री नाइन फाइव टू, लगभग आप कह सकते हैं मिलर से आधे रन बनाए हैं और मैचेस देखेंगे तो लगभग वन थर्ड होंगे, तो मिलर से ज़्यादा बढ़िया फॉर्म जो है वो दस्सिन का है। बट हालांकि रिसेंटली देखा गया कुछ एक मैचेस में ये फ्लॉप भी हुए, अगर आप देखें थोड़ा कंटिन्यूस देखें तो आप बीच बीच में आपको दो तीन मैचेस ऐसे मिलेंगे जिसमें थोड़े से फ्लॉप हुए थे। हालांकि अपोजिशन के खिलाफ रिकॉर्ड इनका ज़्यादा बेटर है। तो देखिए मैं तो देखिए अगर दसिन और मिलर में लेना होगा मैं दसिन को प्रेफर करूंगा, थोड़े यंग प्लेयर हैं, अजाइल हैं और टी ट्वेंटी फॉर्मेट इनको काफ़ी सूट करता है। मिलर को भी काफ़ी सूट करता है, बट मिलर वही है कभी कभी धोखा भी दे जाते हैं और रसी वंदर दसिन आपको ज़्यादा धोखा नहीं देते हैं। अपोजिशन टीम को भी काफ़ी बढ़िया खेल लेते हैं रसी वंदर दसिन, तो मैं इनको थोड़ा सा प्रेफर करूँगा। आप मिलर के साथ भी जा सकते हैं, उनका फॉर्म भी खराब नहीं है। फिर आते हैं हेनरिच क्लासेन, जो इस टीम में विकेट कीपिंग करेंगे प्लस बैटिंग भी करेंगे। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका टी ट्वेंटी बैटिंग में देखें तो मिला जुला है, लगभग आप कह सकते हैं पचास परसेंट मैचेस में स्कोरिंग इनकी पच्चीस बीस पच्चीस के आसपास रहती है। अपोजिशन टीम के खिलाफ एक ही मैच खेला जिसमें अठारह रन उन्होंने लगाए हैं और साथ ही साथ अगर हम बात करें विकेट कीपिंग स्किल्स की तो वो काफ़ी बढ़िया है, इनको भी अच्छी खासी विकेटें मिल सकती हैं इस मैच में, यानी कि कैचेस स्टंपिंग से, सो उसके आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। फिर आते हैं Wiaan Mulder, right arm medium bowler, पच्चीस का बैटिंग एवरेज है इनका और चवालीस मैच में 515 रन है। रिसेंट फॉर्म बैटिंग में देखेंगे तो लगभग पाएंगे चालीस परसेंट मैचेस में स्कोरिंग बीस पच्चीस के आसपास की रहती है। साथ ही साथ चवालीस मैच में सैंतीस बार बॉलिंग करके अट्ठाईस विकेटें निकाली हैं। लगभग हर मैच में थोड़ी बहुत बॉलिंग जरूर करते हैं। यहाँ पे आप इनका परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं, हालांकि कोई खास नहीं है, एवरेज फॉर्म बोल सकते हैं। लगभग साठ परसेंट मैचेस में विकेटें भी इनको मिली हुई हैं। श्रीलंका को भी इन्होंने फेस नहीं कराया। ओवरऑल आपके लिए एक डिसेंट पिक हो सकते हैं, बट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। लिंडे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब जब स्पिन ट्रैक होता है लिंडे काफ़ी अच्छा करते हैं। Left arm orthodox bowler, left handed batsman है। सत्रह का बैटिंग एवरेज, अगर बैटिंग आई तो आठ दस रन के आसपास की एक्सपेक्टेशन आप कर सकते हैं। श्रीलंका को अभी फेस नहीं करा। सौ मैच में छियानवे बार बॉलिंग करी, एक सौ पाँच विकेटें निकाली हैं और आखिरी छः मैचेस से दो विकेटें बहुत निकाली हैं। ये देखिए फॉर्म बहुत अच्छा कैरी कर रहे हैं जॉर्ज लिंडे, तो आपको इनको लेना चाहिए। इन्होंने कभी श्रीलंका को फेस तो नहीं करा, बट are Premadasa में I think ये अच्छा खासा परफॉर्मेंस देंगे और चार ओवर तो इनके लगभग कंफर्म ही आने ही हैं। तो यहाँ पे आप इनको टीम में ले सकते हैं, एज अ बैट्समैन नहीं, एज अ बॉलर आप इनको टीम में लीजिए। फिर आते हैं केशव महाराज, जिनके कंधों पे कप्तानी रहेगी साउथ अफ्रीका की। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, नाइन्टी इनिंग्स में तिरासी विकेटें हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें तो मिला जुला है, हालांकि बहुत इंप्रेसिव प्लेयर है और अभी रिसेंटली भी परफॉर्मेंस अच्छा दिया हुआ है। श्रीलंका को इस फॉर्मेट में इन्होंने फेस नहीं करा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, बट एक्सपेक्टेशन इनसे भी अच्छी रहेगी। जब जब खेलते हैं चार चार ओवर अपने कंप्लीट डालते हैं, शुरुआत में इनके मैक्सिमम ओवर्स रहते हैं और अच्छे खासे विकेट टेकिंग ऑप्शन बनते हैं, तो आपको इनको भी लेना चाहिए। स्पिन आपको थोड़ी सी हैवी रखनी पड़ेगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फिर आते हैं Kagiso Rabada, right arm fast bowler हैं ये। एक सौ सोलह इनिंग में एक सौ बासठ विकेटें निकाल रखी हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें ठीक ठाक चल रहा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी आखिरी दो मैचेस से एक और दो विकेटें निकाली हैं। तबरेज़ शम्सी इस आ, अगर आप इस साल की बात करें दो हज़ार इक्कीस की, तो टी ट्वेंटी में I think सबसे ज़्यादा विकेट निकालने वाले प्लेयर तबरेज़ शम्सी हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें, इसमें द हंड्रेड भी इंक्लूडेड है टूर्नामेंट, और आ, इसके अलावा जो इन्होंने आयरलैंड के खिलाफ सॉरी जो मैचेस खेले थे उसमें भी देखिए परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रही थी। सो ओवरऑल अगर आप देखें तबरेज़ शम्सी को ये वेन्यू भी सूट करेगा, तो ये हो सकता है कि कई मैचेस में हाईएस्ट विकेट टेकर रहे हैं, तो ये आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी एक उम्दा ऑप्शन रहेंगे। अपोजिशन टीम के खिलाफ जो आखिरी तीन मैचेस खेले उसमें दो बार दो दो विकेटें भी निकाली हैं, और अगर ये वेन्यू सूट करेगा Spinners को तो सबसे ज़्यादा मदद जो है वो तबरेज़ शम्सी को मिलेगी। तो कप्तानी वाइस कप्तानी की एक बहुत ही अच्छे पिक रहेंगे आपके लिए ट्राई करने के लिए। सो गाइज ये हो गई स्टैट्स की बात। मैंने आपको सारे स्टैट्स लगभग क्लियर बता दिए हैं, वेन्यू का भी बता दिया है, प्लेयर्स का भी सिलेक्शन बता दिया। आप देखोगे दोनों टीमें जो हैं वो हाई स्पिन डिपार्टमेंट के साथ उतरेंगी। डेथ ओवर्स की बात करें तो देखिए साउथ अफ्रीका की तरफ से कगिसो रबाडा डेथ में बॉलिंग करेंगे और इनका साथ जो है वो कोई पेसर ही दे पाएगा। तो यहाँ पे एक पेसर की बात करें तो वियान मल्डर हो सकता है डेथ में गेंदबाजी करते हुए आपको देखें इनके साथ। शमशी भी कभी कभी डेथ के आसपास बॉलिंग कर लेते हैं। तो ये हैं कुछ साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स। और श्रीलंका की बात करें तो चमीरा इनके कंफर्म ऑप्शन है डेथ बॉलिंग के। अब इनके साथ चमीका करुणारत्ने हो सकता है डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएँ, या फिर आपको हो सकता है कि दासुन शनाका डेथ के आसपास थोड़ी बॉलिंग करते हुए दिख जाएँ। तो ये कुछ ऑप्शंस इनके पास अवेलेबल है। बट दोनों ही टीमें जो है वो स्पिन हैवी जाने वाली हैं क्योंकि रन थोड़े से कम बनेंगे एक सौ पैंतालीस एक सौ पचास के आसपास, और Spinners को बॉलर्स में Spinners को ज़्यादा विकेटें मिलेंगी पेसर्स के मुकाबले। पेसर्स को अगर विकेटें मिलेंगी भी ज़्यादा तो वो डेथ के आसपास की, की एडवांटेज है। बाकी मिड ओवर्स में तो स्पिनर ही कमाल करने वाले हैं। सो गाइस अब बात करते हैं Dream11 और फैन टू प्ले टीम की।
सो गाइज़ ये मेरी Dream11 की टीम रहने वाली है। फुल लॉजिक वही है, Pitch Report और स्टैट्स देखने के बाद जो मैंने टीम बनाई है, मैंने इस टीम को अपने आ, वही है कि मैंने ऐसे ही नहीं बनाया, तुक्का मार के नहीं बनाया, बहुत सोच समझ के बनाया है। तो ऐसी टीम बनी है, आपको थोड़ी सी अजीब सी लग रही हो कि यार इसने कैप्टन बना दिया हसरंगा को, वाइस कैप्टन शमशी को बना दिया, अगर शमशी को विकेट नहीं मिला तो हमारी टीम तो ख़राब हो जाएगी, इसने बैट्समैन को क्यों नहीं बनाया वाइस कैप्टन, क्योंकि देखिए बैटिंग वेन्यू नहीं है। अगर बैटिंग वेन्यू होता तो मैं आपको बताता कुछ अच्छे बैट्समैन जैसे कि रीज़ा, जैसे कि एडन मरकम और मलान को भी हो सकता था हम कंसीडर करते, हम लिंडे को पिक ना करते। बट वही है कि यार Spinners को जब हेल्प मिलेगी तो स्पिनर आपकी टीम में ज़्यादा होने चाहिए और विकटें भी उनको काफ़ी बंचेज में मिलती हैं, ठीक है। अगर दो तीन विकटें भी आपका कोई स्पिनर ले गया तो सीधा पचास से पचहत्तर पॉइंट देगा और इतने पॉइंट I don't think कि कोई बैट्समैन दे पाएगा इस वेन्यू पे खास करके, ठीक है। देखिए रिस्क तो थोड़ा सा रहता है बट कैलकुलेटेड रिस्क है। हसरंगा देखिए बैटिंग भी करेंगे, बॉलर बहुत अच्छे हैं, स्पिन बॉलर हैं, तो इनको आपको लेना चाहिए। शमशी देखिए बैटिंग वैटिंग तो नहीं आती शमशी की, बट बॉलिंग में इतना अद्भुत प्रदर्शन इनका रहता है कि वाइस कप्तान बनाने से मैं इनको रोक नहीं सका। लिंडे भी मेरे देखिए स्पिन डिपार्टमेंट में प्लेयर हैं, डिसिल्वा, इसके अलावा चमीरा, डिसिल्वा भी स्पिनर है, लिंडे भी स्पिनर है, महाराज भी स्पिनर है, तो मेरी टीम पूरी स्पिनर से भरी पड़ी है और दोनों टीमें भी ज़्यादा से ज़्यादा स्पिनर के साथ जाएंगी। और डेथ बॉलर्स हैं चमीरा और रबाडा जो मेन डेथ बॉलर्स हैं, इनको भी मैंने टीम में कंसीडर किया है। बैट्समैन में क्वालिटी बैट्समैन पर मैं गया हूँ जिसमें रीजा सबसे ऊपर रहेंगे, कुशाल परेरा, एडन मरकम, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। मलान को ट्राई करना हो तो कर लीजिएगा, बट वो प्रायोरिटी ऑप्शन नहीं रहेंगे मेरे लिए। क्लासिन को मैंने यहाँ से टीम में पिक करा because wicket keeping section में ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। कुशाल परेरा तो बैटिंग में दिए हुए हैं, तो वहाँ पे जो ऑप्शन है उनमें से कोई नहीं खेल रहा, जैसे कि आपको देखने को मिलेगा दिनेश चंदीमल दिए हुए हैं, क्विंटन डिकॉक दिए, विनोद भानु का दिए, बट उनमें से कोई खेलेगा नहीं, तो खेलेगा सिर्फ क्लासिन, तो क्लासिन को आपको कंपलसरी लेना पड़ेगा, उसमें आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये मेरी Dream11 की टीम बनती है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई बदलाव होगा तो टेलीग्राम पर मैं आपको बता देता हूँ। टेलीग्राम से जो लोग नहीं जुड़े वो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, क्योंकि हम अपनी टीम भी चेंज करते हैं टेलीग्राम पर और Pitch Report वगैरह भी आपको फ्रेश देते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में देखिए लिंक मिल जाएगा, यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन को खोलिए और लिंक पे क्लिक कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए चैनल को। अब बात करते हैं फैन टू प्ले टीम की, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइज ये मेरी फैन टू प्ले की टीम रहने वाली है। कैप्टन अगेन वही है वनिंदु हसरंगा, वाइस कैप्टन तबरेज़ शमशी हैं। आ, मेरी टीम में इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखेगा देखने को मिलेगा। क्लासिन और कुशाल परेरा को मैंने टीम में पिक करा है। देखिए कुशाल परेरा Dream11 पे बैटिंग में दिए हुए हैं, यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में दिए हुए हैं, तो मैंने इनको पिक करा है। क्लासिन को भी टीम में जगह दी है। देखिए क्लासिन को मैं कंफर्म नहीं है अपनी टीम में रखूँगा, हटा ही देता हूँ एक्चुअली, क्योंकि मेरे को लग रहा है यार क्लासिन शायद उतना अच्छा ना कर पाएँ, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स हैं। क्लासिन को हटाते हैं और यहाँ से हम पिक कर लेते हैं दस को, ठीक है। यही मुझे टीम बनानी थी, I think वो सेव नहीं हो पाई थी, पहले मैंने टीम बनाई थी। सो ये मेरी अब टीम बन गई है सक्सेसफुली अपडेटेड। मैं अपनी टीम में कुशाल परेरा को लूँगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में जो अवेलेबिलिटी है उसमें कुशाल परेरा और हेनरिच क्लासिन दोनों है, तो जब दोनों रहेंगे तो मैं, मैं कुशाल परेरा को ट्राई करूँगा। बैटिंग सेक्शन में मैंने रसीबंद दसिन, एडन मरकम और रीजा हेंड्रिक्स को टीम में जगह दी है।
एडन मरकम, रीजा हेंड्रिक्स की अगर हम बात करें तो एडन मरकम बॉलिंग भी कर सकते हैं थोड़ी बहुत, रीजा हेंड्रिक्स की बैटिंग रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं और टी ट्वेंटीज़ में देखिए रस्से वंदा दसिन भी बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हैं। ऑलराउंड सेक्शन में मैंने धनंजय डिसिल्वा, जॉर्ज लिंडे, वनिंदु हसरंगा को लिया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन में दुष्मंता चमीरा, कगिसो रबाडा, तबरेज़ शमसी और यहाँ पे मैंने महीश तीक्षाना को टीम में जगह दी हुई। थोड़ा सा मैं यहाँ पे रिस्क ले रहा हूँ और अगर आपको महीश तीक्षाना को नहीं लेना है तो आपके पास ऑप्शन में केशव महाराज भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए हम केशव महाराज को ही ले लेते हैं, आ, बिल्कुल बिल्कुल सेफ जाते हैं। बट मैंने यार देखो आपको बता दिया कि मैं क्या क्या सोच रहा हूँ, क्योंकि मेरे दिमाग में बहुत चीज़ें घूम रही हैं। ऐसा नहीं है कि मैं मतलब श्रीलंका को एकदम कमज़ोर मान लूँगा, उनका घर है और तीक्षाना जैसा बॉलर, स्पिन बॉलर जिसने अभी ओडीआईज में परफॉर्मेंस दिया है वो फिर से भी परफॉर्म कर सकता है। बट देखिए सेफ जाना है तो इस टीम के साथ चले जाओ, सेम टू सेम Dream11 की टीम है। बट कुछ बदलाव करना हो तो एम तीक्षाना एक बहुत अच्छे ऑप्शन है, चाहे आप Dream11 में ट्राई कीजिए, चाहे आप ट्राई कीजिए Fan2Play में, तीक्षाना बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। साथ ही साथ कुछ और प्लेयर्स की अगर बात करें तो अविष्का एक बहुत अजाइल प्लेयर है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बैटिंग वेन्यू नहीं है इसलिए मैं उनको उतना भाव नहीं दे रहा, सीधी सी बात यह है, वरना मैं अपनी टीम में लेने की कोशिश उनको ज़रूर करता। तो मेरी यही टीम रहने वाली है, कोई अपडेट होगा तो टेलीग्राम पे दे दूंगा। Fan2Play पे, क्लासिक फैंटेसी पे लगभग यही टीम कंफर्म है, ठीक है। चैलेंज फैंटेसी और देखते हैं, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं चैलेंज फैंटेसी में लोगों ने टीम्स बना रखी हैं यहाँ पे और मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स जो हैं वो स्पिन डिपार्टमेंट की तरफ झुक रहे हैं। तबरेज़ शमसी हो गए, वनिंदु हसरंगा हो गए, धनंजय डिसिल्वा हो गए, ये सारे के सारे स्पिन बॉलर थे जिनको लोग ज़्यादा भाव दे रहे हैं और आपको भी इन्हीं को मैक्सिमम टीम में अपनी रखना है, तभी आप अच्छा खासा विनिंग करेंगे। मैं यहाँ पे दो प्लेयर की फैंटेसी खेलूँगा। दो प्लेयर में मैं एक प्लेयर तो लूँगा तबरेज़ शमसी को, जो मुझे लग रहा है अच्छे खासे आपको फैंटेसी पॉइंट अपनी स्पिन बॉलिंग से दे सकते हैं, और सामने वाली टीम से वनिंदु हसरंगा को लूँगा, ये भी स्पिन बॉलिंग से काफ़ी विकेटें ले सकते हैं। प्लस इनके पास तो, वनिंदु के पास तो एडवांटेज यहाँ पे रन्स बनाने का भी है। तो अगर मैं इसको नेक्स्ट करूँ तो वैसे अगर बॉलर अगर आप देखें तो तबरेज़ शमसी से बेटर बॉलर तो कोई नहीं है स्पिन डिपार्टमेंट में दोनों ही टीमों से, बट वनिंदु हसरंगा के पास एडवांटेज जो है वो एक्स्ट्रा रन्स का है। अगर मान लीजिए शमसी ने दो विकेटें निकाली और हसरंगा ने भी दो विकेटें निकाली, ठीक है, मान लीजिए दोनों विकेटें जो हैं वो नॉर्मल विकेटें हैं, उसमें एलबीडब्ल्यू वगैरह काउंट नहीं है, तो आ, ये मान के चलिए दोनों को सेम पॉइंट मिलेंगे। बट वनिंदु हसरंगा बैटिंग में अगर 10-15 रन भी बना दें, मैं मान रहा हूँ 5-10 रन भी बना देंगे तो शमशी से आगे हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए बस मैं कैप्टन बना रहा हूँ हसरंगा को, क्योंकि इनके पास थोड़ा सा बैटिंग एडवांटेज है, बाकी शमशी के पास प्योर बॉलिंग एडवांटेज है। तो ये मैं एक टीम बनाता हूँ, फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एंट्री फी रखता हूँ, इसका प्राइस नाइन हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा। कन्फर्म करता हूँ इसको और ये मेरी टीम बन गई है। अब ये टीम, इस टीम से जिसको भी ज्वाइन करना होगा कॉन्टेस्ट, यानी कि इसके अपोजिशन में जो भी टीम लाएगा उसको एक चेंज तो करना पड़ेगा। वनिंदु हसरंगा को तो वो नहीं छोड़ेगा, तबरेज़ शमसी की जगह पे हो सकता है साउथ अफ्रीका कोई अच्छा बैट्समैन या एक कोई अच्छा ऑलराउंडर टीम में पिक करे, हो सकता है कगिसो रबाडा को ले ले डेथ बॉलिंग की वजह से, या फिर रीजा हेंड्रिक्स और इसके अलावा काफ़ी ऑप्शन है जानेमन मलान वगैरह उनको ट्राई कर ले। बट मेरे हिसाब से तो यार शमशी और वनिंदु हसरंगा सबसे बेस्ट होंगे। तीन प्लेयर की टीम जब आप बनाएंगे तब भी थोड़ा बॉलर्स को ज़्यादा कंसीडर करिएगा, धनंजय डिसिल्वा वगैरह जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं ऑलराउंडर, उनको कंसीडर करिएगा। चार प्लेयर की जब टीम बनाए तब भी मैं यही बोलूँगा यार बॉलर्स को ज़्यादा कंसीडर करिएगा, क्योंकि बैटिंग की ये वेन्यू नहीं है और बैटिंग पर ज़्यादा आपको शायद पॉइंट कोई प्लेयर दे भी नहीं पाएगा।
जो स्पिनर दे पाएगा, जो पेसर दे पाएगा, डेथ में पेसर्स चमीरा हो गए, उन सबको ट्राई कीजिए। देखिए पेसर्स वही ट्राई कीजिए जो डेथ में बॉलिंग करते हैं, कगिसो रबाडा, दुष्मंता चमीरा, उनके अलावा कोई नहीं, क्योंकि यार आप उन पर ज़्यादा भरोसा कर नहीं सकते हैं। आ, ये तो ऐसा है कि ये इनकी बॉलिंग स्किल्स भी बहुत अच्छी हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ डेथ बॉलिंग की वजह से विकेटें निकालते हैं या अपनी स्किल्स की वजह से भी विकेटें निकालते हैं, तो इनको थोड़ा सा मैं ज़्यादा सजेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब वीडियो को मैं खत्म करूँगा। देखिए बहुत लंबा वीडियो हो गया, बट कोशिश की है ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको गेन हो जाएँ, समझा पाऊँ। Fan2Play पे जिन लोगों ने रजिस्टर नहीं करा, रजिस्टर कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है एप्लीकेशन का, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। Refer Code आपको FX लगाना है, जैसे आप FX refer Code लगा के यहाँ पे साइन अप करते हैं आपको बोनस मिल जाएगा, आपको फ्री एंट्रीज मिल जाएंगी। जो आप यहाँ पे पैसे डिपॉजिट करेंगे तो आपको स्पेशल ऑफर्स भी मिल जाएंगे। सो गाइस तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं लाइनअप के टाइम, तब तक के लिए बाय।